MOLTOL YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं कमल शर्मा और हमारे साथ है इंडिया निवेश कमोडिटीज के डायरेक्टर मनोज कुमार जैन। मनोज जी, आपका MOLTOL यूट्यूब चैनल पर स्वागत है।
नमस्कार सर।
मनोज जी, आज अगर हम बात करें कमोडिटीज बाजार का, लगातार 12वां ट्रेडिंग डे है जब बाजार में गिरावट आई है और आज सुबह थोड़ा लग रहा था कि मार्केट शायद हल्की फुल्की गिरावट या बढ़त के साथ बंद होगा, लेकिन अंत काफी निराशाजनक हुआ है। क्या कहेंगे आप, ये इस गिरावट के क्या कारण है? इतनी 12 दिन बाद भी बाजार नहीं संभल पाया।
बिल्कुल कमल जी, सुबह जो थोड़ा सा सीन था मार्केट का, जिस तरह से कल यूएस और मेक्सिको के बीच में जो इमिग्रेशन का डील हुआ था और उसकी वजह से इंटरनेशनल मार्केट जो है हमने सारे ही शेयर बाजारों में बढ़त बनते हुए देखी थी। तो कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि यहाँ पे एग्रीकल्चर कमोडिटीज में भी सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि मेटल में जो है बेस मेटल्स की अगर बात करें तो वहाँ पे पॉजिटिव रुझान था, लेकिन प्रीशियस मेटल में गिरावट देखने को मिली थी।
जी।
लेकिन ऐसा लग रहा था कि एग्रीकल्चर कमोडिटी में सपोर्ट देखने को मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे ट्रेड आगे बढ़ा दिन के सत्र में तो हमने जो है गिरावट बढ़ते हुए देखी। इसके पीछे मेरा मानना है कि तीन जो है मुख्य कारण आज की गिरावट के हम देख सकते हैं।
जी।
पहला तो ये कि कहीं ना कहीं ये जो है दिन भर से न्यूज़ चल रही थी कि जो वेदर है उसका ऑनसेट जो है वो गुजरात, महाराष्ट्र और ये स्टेट्स में जो है प्रोबेबली इस वीक में या नेक्स्ट वीक तक जो है देखने को मिलेगा, तो उसकी वजह से भी एक थोड़ा सा मुनाफा वसूली देखने को मिली।
जी।
दूसरा, डॉलर इंडेक्स में एक थोड़ी सी रिकवरी जो है फिर से बनते हुए देखी, जो निचले स्तरों पे जो है 97 के नीचे आ गया था डॉलर इंडेक्स, और हमने देखा कि आज लगभग 0.5% के आसपास डॉलर इंडेक्स में जो है फिर से तेजी देखने को मिली है। तो उसकी वजह से भी जो है ग्लोबल एग्रीकल्चर मार्केट के ऊपर जो है फिर से एक बार थोड़ा दबाव देखने को मिला। तीसरा, जो ग्लोबल ऑयल कॉम्प्लेक्स की बात करें उसमें सोयाबीन, सोया तेल और सीपीओ, ये तीनों ही कमोडिटी में इंटरनेशनल मार्केट में बड़ी गिरावट देखने को मिली है।
जी
क्योंकि सीपीओ की अगर बात करें तो वहाँ पे बुरसा मलेशिया में जो है केएलसी को 2000 रिंगिट के नीचे फिसलता हुआ देखा है, और मलेशिया का जो पाम एक्सपोर्ट है उसमें 1 से 10 जून में लगभग 31% की गिरावट देखने को मिली है। वहीं अगर सोया कॉम्प्लेक्स की बात करें तो फिर से एक बार जो है सीबीओटी पर ओवरऑल सोया कॉम्प्लेक्स में प्रेशर बनता हुआ दिख रहा है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पे भारतीय बाजारों में दबाव रहा।
जी।
वहीं और अगर मसाला और इनकी बात करें तो यहाँ पे भी जो है दूसरी कमोडिटी को फॉलो करते हुए वहाँ उसकी वजह से भी गिरावट देखने को मिली। और एक और मुख्य कारण आज हम अगर डोमेस्टिक मार्केट की बात करें तो सुबह से ये न्यूज़ में चर्चा चल रही थी कि भारत सरकार जो है जो नेक्स्ट बजट आने वाला है उसमें जो कैश विड्रावल है उसमें 10 लाख रुपए से ऊपर के विड्रावल पे टैक्स लगा सकती है।
जी
हालांकि अभी इन चीज़ों की कहीं से भी पुष्टि नहीं हुई है, पर चूंकि एग्रीकल्चर जो कमोडिटी मार्केट है वो कैश इंटेंस मार्केट होता है और काफ़ी सारे जो व्यापारी है वो किसान बंधुओं से नगद में खरीदारी करते हैं, तो कहीं ना कहीं उसका भी एक दबाव जो है मेरा मानना है कि यहाँ पे देखने को मिला है।
जी जी
हालांकि किसी भी गवर्नमेंट एजेंसी की तरफ से इस न्यूज़ की कोई पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन एक मुनाफा वसूली की वजह से हम कह सकते हैं कि ये खबर की वजह से भी एक मुनाफा वसूली देखने को मिली।
जी।
हालांकि भाव जो है अब काफ़ी लोअर लेवल पर आ गए हैं और लगभग 10 से 12 ट्रेडिंग सेशन जो है लगातार गिरावट के हो गए हैं और कुछ कमोडिटीज जो है वो स्पॉट से भी नीचे ट्रेड जो है अभी कर रही है। तो मेरा मानना है कि अगले 1 से 2 ट्रेडिंग सेशन में यहाँ निचले स्तरों पर सपोर्ट बनता हुआ दिखेगा और कहीं ना कहीं ये अनुमान लगा सकते हैं कि निचले स्तरों पर जो है खरीदारी लौटते हुए दिखे।
लेकिन जो ये कारण है सारे, क्या उसे देखते हुए अभी भी नया ट्रेड खड़ा करने के लिए किसी ट्रेडर को सावधानी रखनी चाहिए या फिर ये बाइंग के लेवल आए हैं?
नहीं, अभी मेरा मानना है कि 1 से 2 ट्रेडिंग सेशन वेट करना चाहिए, क्योंकि जो गिरावट है अभी, हालांकि ओवरसोल्ड जोन में मार्केट है, पर फिर भी जब तक ट्रेंड रिवर्सल नहीं होता है 1 से 2 ट्रेडिंग सेशन और वेट करना चाहिए। कहीं ना कहीं अगर थोड़ा सा ट्रेंड में रिवर्सल दिखे तो फिर वहां पे खरीदारी की रणनीति करना चाहिए।
जी
अभी 1 से 2 ट्रेडिंग सेशन और जो है यहाँ पे वेट एंड वॉच का ही नजरिया रखना चाहिए।
धन्यवाद मनोज जी।